नमस्कार दोस्तों, मैं Astrologer Sachin स्वागत और अभिनंदन करता हूं आपका अपनी इस विशेष वीडियो में। दीपावली एक ऐसा त्यौहार है, एक ऐसा पर्व है जब हम भगवान से बहुत कुछ मांगते हैं, हमारी बहुत इच्छाएं होती हैं और आपके लिए ये दीपावली इसलिए खास है क्योंकि आपके पास साक्षात गणेश लक्ष्मी है। तो बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत मुबारक, आपने साक्षात गणेश लक्ष्मी को अपने घर में स्थान दिया, उनकी पूजा करेंगे और उनका आशीर्वाद आप पर, आपके परिवार पर, आपके कार्य पर, आपकी नौकरी पर, आपके व्यापार पर, आपके बच्चों पर, बड़ों पर, छोटों पर, सब पर पड़ेगा। और देखिएगा अति शीघ्र आपके घर में वो सारी खुशियां आएंगी जिसके लिए आप ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। और मेरी तरफ से, मेरे चैनल की तरफ से आपको शुभकामनाएं और आपका मंगल ही मंगल हो, सर्व मंगल हो, किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ आपके जीवन में ना रहे, ऐसी मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। देखिए, विधि विधान को शुरू करें उससे पहले कुछ चीज़ें जान लेना आवश्यक है। गणेश लक्ष्मी की पूजा आज के दिन की जाती है। महत्व है कि माँ सरस्वती की भी आराधना हो और भगवान विष्णु की भी आराधना हो। तो आपको सबसे पहले बहुत सारी सामग्री आपके पास है जो हमारे द्वारा आपको भेजी गई है। कुछ चीज़ें आपको हो सकता है अपनी तरफ से लेनी भी पड़े, तो ध्यान से समझिएगा और एक बार समझ में ना आए तो दो बार सुन लीजिएगा। सबसे पहले आपको स्नान करना है, बिल्कुल शुद्ध होना है अपने आप को। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप नए कपड़े पहने, साफ धुले हुए कपड़े पहने। आसन लेना है, मौसमी फूल लेने हैं, जिसका मौसम चल रहा है वो फूल लेने हैं। फल लेना है, पांच तरीके के फल ले लीजिए जो भी है। उसमें एक सिंघाड़ा अगर लेते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है। गुड़, खील, बताशे आपको लेने हैं, इसका भोग लगाइए। गुड़ और बताशा ये विशेष महत्व रखते हैं। किसी भी प्रकार की बंगाली मिठाई का प्रयोग न करें, जैसे ये रसगुल्ले वगैरह होते हैं जिसमें स्पंज होता है, जो भी बंगाली मिठाई में आता है। बर्फ़ी रख सकते हैं, ये सब चीज़ें आप रख सकते हैं। खोए की मिठाई रख सकते हैं। घर के सभी लोग पूजा से पहले बिल्कुल अच्छे मन और विचार से एकत्र हों, पूजा के लिए तैयारी करें, सर पर रुमाल रखें। जितने भी पुरुष हैं, महिलाएं अपनी चुन्नी वगैरह या साड़ी का पल्लू ओढ़ें और खुश मन से अगर पूजा होगी, अच्छे विचार से पूजा होगी तो उस पूजा का रिजल्ट निश्चित तौर पर मिलता है।
और हम इंसान हैं, हमसे गलतियां भी हो सकती हैं, उसके लिए हम ईश्वर से क्षमा प्रार्थना पहले भी करेंगे, पूजा शुरू करने से पहले भी, पूजा खत्म करने के बाद भी। ईश्वर सबको माफ़ करता है, इतना आप मान के चलिए। देखिए, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपका जो मुख्य द्वार है घर का, उसमें जो मौसमी फूल हैं, जैसे गेंदा है, गुलाब है, जो भी है, उसका बंधनवार लगाइए। उसमें आम के पत्ते हों, अशोक के पत्ते हों, ये बहुत शुभ रहता है दीपावली वाले दिन। ताज़े फूलों का मार्केट से बना हुआ लीजिए या खुद बनाइए। इसको करने के बाद दरवाजे का जो मुख्य द्वार है उस पर रोली से, मोली उससे चावल डालकर, हल्दी डालकर शुभ लाभ लिखिए। और बहुत साफ सफाई आप लोगों ने करी ली होगी अपने घर की। अब बात आती है कि हम पूजन कहाँ पे करें। किसी के घर में मंदिर कहीं होगा, किसी के घर में कहीं होगा। किसी भी घर का उत्तरी हिस्सा धन व संपत्ति का द्वार होता है, तो दीपावली पूजन घर के उत्तरी हिस्से में करें। गणेश जी, महालक्ष्मी, रुद्राक्ष या आपके पास पहले से सोने, चांदी या मिट्टी के गणेश लक्ष्मी है, उनका भी अगर आप पूजन करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इन सबको लें। अब रखना कैसे है, पहले तो सबसे पहले आपको रखना कैसे है, आपके पास जिनके पास रुद्राक्ष आए हुए हैं, एक केस है प्लास्टिक का, उसके अंदर आप गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष को रखिए। अब गणेश रुद्राक्ष कौन से हैं, जिनका थोड़ा सा सूंड निकला होगा, थोड़ा सा बाहरी हिस्सा निकला होगा, उसको आप ऐसे पहचानिए। और जो दूसरी वाली है वो महालक्ष्मी है। गणेश जी को महालक्ष्मी की मूर्ति या रुद्राक्ष के बाएं और माँ सरस्वती को दाहिनी तरफ विराजित करें। तो माँ सरस्वती की कोई फोटो हो तो उसको दाहिनी तरफ रखें। फिर से एक बार सुन लीजिए, किसी भी घर का उत्तरी हिस्सा धन संपत्ति का द्वार होता है। दीपावली पूजन घर के उत्तरी हिस्से में करें। गणेश जी को महालक्ष्मी की मूर्ति या रुद्राक्ष के बाएं, माँ सरस्वती को दाहिनी तरफ विराजित करें और पूर्वामुख होकर पूजा अर्चना शुरू करें। आसन पहले से ले लें और बिना आसन के पूजा जो है वो फलित नहीं होती है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। जो मेन व्यक्ति है वो भी आसन ले और जो बाकी घर के सदस्य हैं वो कोई भी ऐसी चीज बिछा लें, घर की चादर हो, आसन हो, जमीन पे ना बैठें, कुछ भी बिछा के बैठें। और जो घर के बुजुर्ग हैं जो नहीं बैठ सकते हैं नीचे जमीन पर, वो लोग कुर्सी वगैरह पर भी बैठ सकते हैं। तैयारी में और क्या करना है, एक थाल लें जिसके अंदर छह चौमुखी दीपक यानी कि चार बत्ती वाले दीपक बनाइए। उसमें से एक दीपक जो है वो देसी घी का हो, बाकी सरसों के तेल या तिल के तेल के हो सकते हैं। दूसरा थाल लीजिए, उसमें 26 अन्य दिए तेल के जलाइए, सरसों का तेल या तिल के तेल के।
तो ये तैयारी आपको पहले से कर लेनी चाहिए। धूप दीप बत्ती हमने दी हुई है, कम पड़े तो आप अपने पास से उसको इस्तेमाल कर लें। अब हम आपको बताते हैं कि सारी सामग्री आप अपने सामने एक एक करके किसी थाली में या किसी वस्त्र पर बिछा के रख लें। कैसे हमें पूजन करना है। सबसे पहले रोली और एक हल्दी और चावल का एक मिक्स होगा, उसको पानी में या गंगा जल में घोलिए और उससे स्वास्तिक थाली पर बनाइए। गणेश, लक्ष्मी, माँ सरस्वती, भगवान विष्णु को तिलक लगाइए, स्वास्तिक बनाइए, श्री लिखिए, शुभ लाभ लिखिए। इस तरीके से आप शुरुआत करेंगे और हो सके तो अपने सर के ऊपर रुमाल रखिएगा, बाकी लोग भी सर ढक कर बैठें। अब आपने आपके सामने आपका मंदिर सज गया या चौकी सज गई जिसमें भी आप पूजा कर रहे हैं, दिशाएं आपको पता चल गई, दिए आपको पता चल गया, धूप दीप बत्ती पता चल गई, मिष्ठान पता चल गए, फूल पत्ती आपके पास है। बाकी अब मैं आपको विधि से बताता जा रहा हूं और उसमें चीजें नोट कर लीजिएगा, जो चीज नहीं हो उसको मंगा के रख लीजिएगा। चलिए ईश्वर का नाम लेकर शुभारंभ करते हैं और ईश्वर से मैं प्रार्थना करता हूं कि मेरे द्वारा यदि कोई गलती होती है तो मुझे क्षमा करें। सबसे पहले सभी लोग घर के भगवान का ध्यान करेंगे, आंखें बंद करेंगे और रुद्राक्ष है, मूर्ति है, सोने की है, चांदी की है, उसका ध्यान करेंगे। ऐसा समझेंगे जैसे महालक्ष्मी, गणेश, माँ सरस्वती और साथ में नारायण आपके समक्ष बैठे हुए हैं। उनका ध्यान करिए, उनके एक स्वरूप को देखिए जो भी आपके ध्यान में आते हैं और आंखें बंद करके हाथ जोड़कर उनके स्वरूप को देखने की कोशिश करें, प्रार्थना करें, अपने मन की इच्छाएं बताएं कि आखिर आप चाहते क्या हैं। और दो मिनट के लिए या उससे कम समय के लिए आंखें बंद करें।
श्री महालक्ष्मी ध्यानम्। या सा पद्मासनस्था विपुलकटितटी पद्मपत्रायताक्षी गम्भीरावर्तनाभिः स्तनभरणनमिता शुभ्रवस्त्रोत्तरीया। या लक्ष्मीर्दिव्यरूपैर्मणिगणखचितैः स्वापिता हेमकुम्भैः सा नित्यं पद्महस्ता मम वसतु गृहे सर्वमाङ्गल्ययुक्ता।
ये मंत्र संस्कृत में है, मैं इसका अर्थ आपको हिंदी में बता देता हूं, आप इसको दोहरा भी सकते हैं। भगवती कमल के आसन पर विराजित हैं, कमल की पंखुड़ियों के समान सुंदर बड़े बड़े जिनके नेत्र हैं, जिनकी विस्तृत कमर और गहरे आवर्त वाली नाभि है, जो पयोधरों के भार से झुकी हुई और सुंदर वस्त्र के उत्तरीय से सुशोभित है, जो मणि जड़ित दिव्य स्वर्ण कलशों के द्वारा स्नान किए हुए है, वो कमला हस्ता सदा सभी मंगलों के सहित मेरे घर में निवास करे। इस मंत्र का हिंदी में अर्थ ये है कि आप महालक्ष्मी से प्रार्थना कर रहे हैं कि और गणेश जी से, माँ सरस्वती से, विष्णु जी से, सबसे कि वो आपके घर में निवास करें। आवाहन। अब हम माँ लक्ष्मी का ध्यान करेंगे फिर से। श्री भगवती लक्ष्मी का ध्यान कर आपने पहले भी किया, उसके बाद अब ये मंत्र आपके सामने आ रहा है। इसको सुनते हुए या इसको पढ़ते हुए श्री लक्ष्मी की प्रतिमा के सम्मुख आवाहन मुद्रा दिखाकर करें, यानी कि कुछ पैसे वगैरह हाथ में रख लें, कुछ चावल रख लें, फूल रख लें सीधे हाथ में, और ये मंत्र सुनिए।
श्री महालक्ष्मी आवाहनम्। आगच्छ देवदेवेशी तेजोमयी महालक्ष्मी क्रियमाणां मया पूजां ग्रहाणसुरवन्दिते श्रीमहालक्ष्मी देवीम् आवाहयामि।
मंत्र का अर्थ है, हे देवताओं की ईश्वरी तेजमयी महादेवी लक्ष्मी देव वंदते, आइए मेरे द्वारा की गई की जाने वाली जो पूजा है उसको स्वीकार करें। मैं आपका आह्वान करता हूं, मैं आपको बुलाता हूं या आपको बुलाती हूं। इसके बाद आह्वान कर लिया आपने, सभी लोग करेंगे, एक मेन व्यक्ति कर रहा है, उसके बाकी घर के सदस्य भी करेंगे, अपने मन ही मन में करेंगे। उसके बाद पुष्पांजलि, जो आपके हाथ में चावल थे, रुपया पैसा था, दस रुपये था, सौ रुपये था, गंगा जल था, सीधे हाथ में। आवाहन करने के बाद फिर से आपको एक मंत्र अब सुनाई पड़ेगा, उसको सुनिए। ये अभी आपके हाथ में सारी चीजें हैं सीधे हाथ में।
श्रीमहालक्ष्मीं पुष्पाञ्जलिं नानारत्नसमायुक्तं कार्तस्वरविभूषितं आसनं देवदेवेश प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां श्रीमहालक्ष्मीदेव्यै आसनार्थे पञ्चपुष्पाणि समर्पयामि।
आवाहन करने के बाद, यानी कि अब आपने मंत्र सुन लिया, इसके बाद आप क्या करेंगे, पांच पुष्पांजलि, यानी कि पांच बार माँ लक्ष्मी के चारों तरफ अपने हाथ को घुमाएंगे और फिर उनके समक्ष पांचवी बार में छोड़ देंगे, यानी चार चक्कर पूरे और पांचवी बार वाले में माँ लक्ष्मी, भगवान विष्णु, गणेश जी, माँ सरस्वती के सामने जो आपके हाथ में पुष्पांजलि है उसको छोड़ देंगे। और जो मंत्र आपने सुना उसका अर्थ क्या है, हे देवताओं, हे ईश्वर, विविध प्रकार के रत्नों से युक्त स्वर्ण सज्जित आसन को प्रसन्नता हेतु ग्रहण करें। यानी आप मेरे घर में आए हैं, विराजित हैं, मेरे घर पर विराजित हों, इस आसन को स्वीकार करें। भगवती लक्ष्मी के आसन में पांच पुष्प मैं अर्पित करता हूं। अब आप चाहें तो अपने हाथ में पांच चीजें रख सकते हैं। पांच चीजें जैसे क्या हो गई, गंगा जल हो गया, चावल हो गया, पुष्प हो गया, रुपया हो गया, कुछ दक्षिणा हो गई, और उसके अलावा कोई मिठाई हो गई और कुछ फल हो गया। इस तरीके में से जो भी पांच चीजें आप रखकर उनको पुष्पांजलि देंगे। अब आप माँ लक्ष्मी का स्वागत करेंगे अपने घर में। स्वागत कैसे करेंगे? पुष्पांजलि देने के बाद हाथ जोड़कर इस मंत्र को सुनिए और इसका अर्थ है, हे देवी लक्ष्मी, आपका स्वागत है।
श्री महालक्ष्मी स्वागत। श्री महालक्ष्मी देव्यै नमः स्वागतम्।
स्वागत करने के बाद आप इनको गंगा जल से थोड़ा सा स्नान कराएंगे या हल्का सा गंगा जल इनके ऊपर छिड़केंगे। और जब आप इनका इन पर गंगा जल छिड़केंगे, इनके चरण धोएंगे, जो आपके पास मूर्तियां हैं या रुद्राक्ष को आप हल्का सा स्पर्श कराएंगे गंगा जल से, यानी कि जल को समर्पित करेंगे।
श्री महालक्ष्म्यै नमः पाद्यं। पाद्यं ग्रहाण देवेशी सर्वक्षेम समर्थे भो भक्त्या समर्पितं देवी महालक्ष्मी नमोऽस्तु ते। श्री महालक्ष्मी देव्यै पाद्यं नमः।
तो इस मंत्र को सुनिए और इसका अर्थ मैं आपको बता देता हूं। सब प्रकार के कल्याण करने में समर्थ हे देवेश्वरी, पैर धोने का जल भक्तिपूर्वक आपको समर्पित है, स्वीकार करें। हे महादेवी लक्ष्मी, सरस्वती, गणेश, विष्णु, आपको नमस्कार है। और उनके आप पैर धोएं, उनको चरण स्पर्श करें, उनका आशीर्वाद लें। हाथ में पुष्प लें, चावल लें, थोड़ा सा पानी लें या गंगा जल लें और इस मंत्र को सुनें। मंत्र सुनने के बाद माँ लक्ष्मी के सामने जो भी आपका मंदिर है उनको चढ़ा दें।
लक्ष्म्यै नमः अर्घ्यं। नमस्ते देवदेवेशी नमस्ते कमलधारिणी नमस्ते श्री महालक्ष्मी धनदारेवि अर्घ्यं ग्रहां गन्धपुष्पाक्षतैर्युक्तं फलद्रव्यसमन्वितां ग्रहाणतोयमर्घ्यर्थं परमेश्वरी वत्सले। श्री महालक्ष्मी देव्यै अर्घ्यं स्वाहा।
और इस मंत्र का अर्थ है, हे श्री लक्ष्मी आपको नमस्कार है, हे कमल को धारण करने वाली देवी देवेश्वरी आपको नमस्कार है, हे धनदा देवी लक्ष्मी आपको नमस्कार है, सिर के अभिषेक के लिए यह जल अर्घ स्वीकार करें। जो आपने उनको अर्घ चढ़ाया उनको जल्दी स्वीकार करें। हे कृपामयी परमेश्वरी, चंदन पुष्प अक्षत से युक्त फल द्रव्य सहित जल सिर के अभिषेक के लिए स्वीकार करें। जो आपने हाथ में लिया है, इसमें आप चाहें तो चावल, चंदन, अक्षत, जैसे मैंने बोला बताया आपको, पुष्प वगैरह लें, कुछ जो आपको इत्र वगैरह दिया गया है उसको भी आप डाल सकते हैं, जो फल है आपके पास उसको भी रख सकते हैं। और ये सब कुछ जो भी मिष्ठान वगैरह है, इन सबको भी आप उनको समर्पित करें। घर के सभी लोग एक एक चीज उठा उठा के आप समर्पित करें। इसके बाद अब ये सारी चीजों को आप हटा दीजिए, जितनी भी चीजें आपने फूल पत्ती चढ़ाई, प्रसाद चढ़ाया, मिठाई चढ़ाई, किसी छोटे से बर्तन में गंगा जल या कुछ भी चीज ले लें, पानी ले लें, शुद्ध पानी। उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी पुष्प से इन सब भगवान की मूर्तियों पर छिड़कें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। स्नानं। गंगा सरस्वती रेवा पयोष्णी नर्मदा जलैः स्नापितासि मया देवी तथा शान्तिं कुरुष्व मे। ॐ आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्थो वृक्षोऽथ बिल्वः तस्य फलानि तपसानुदन्तु मायान्तरायाश्च बाह्या अलक्ष्मी। महालक्ष्म्यै नमः। जलस्नानं समर्पयामि।
और पंचामृत बना लें और पंचामृत से को भी लेकर उन सब पे छिड़कें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। पञ्चामृतस्नानं। दधि मधुघृतश्चैव पयश्च शर्करायुतं पञ्चामृतं समानीतं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ पञ्चार्धियाः सारस्वतीमापीयन्ति ससरोत्तासाः सारस्वती तु पञ्चधा स्वदेशे भवत्सरिता। महालक्ष्म्यै नमः। पञ्चामृतस्नानं समर्पयामि।
गंध स्नान कराएं, यानी कि जो आपको हमने आपको दिया हुआ है, गंध का मतलब होता है इत्र, इत्र का ध्यान कराएं, इत्र से उनको छिड़कें, किसी पुष्प इत्र को निकाल लें पुष्प के ऊपर, उसको थोड़ा थोड़ा सा उनको स्पर्श कराएं।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। गन्धस्नानम्। ॐ मलयाचलसम्भूतं चन्दनागरुसम्भवं चन्दनं देवदेवेशि स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। महालक्ष्म्यै नमः। गन्धस्नानं समर्पयामि।
उसके बाद फिर से साफ पानी लें, एक पुष्प ऊपर और सबको थोड़ा थोड़ा सा स्पर्श कराएं ताकि वो फिर से साफ हो जाए। और बीच बीच में जो मंत्र आ रहे हैं इसको भी आप समझते जाएं।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। शुद्धस्नानं मन्दाकिन्यास्तु यद्वारी सर्वपापहरं शुभं तदिदं कल्पितं तुभ्यं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। महालक्ष्म्यै नमः। शुद्धोदकस्नानं समर्पयामि।
इसके बाद आपके पास एक लाल रंग की मोली होगी, उसको थोड़ा सा तोड़ें वस्त्र के रूप में, या गणेश जी को जनेऊ जो आपके पास है गणेश जी को चढ़ाएं, और बाकी लाल जो मोली है उसको बाकी देवी देवताओं को वस्त्र के रूप में समर्पित करें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। वस्त्रं दिव्याम्बरं नूतनं हि क्षौमं त्वतिमनोहरं दीयमानं मया देवी गृहाण जगदम्बिके। ॐ उपैतु मां देवसखः कीर्तिः सह प्रादुर्भूतोऽस्मि राष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिमृद्धिं ददातु मे। महालक्ष्म्यै नमः। वस्त्रं समर्पयामि।
मधुपर्क, मधुपर्क का मतलब शहद। श्री लक्ष्मी जी को दूध व शहद का मिश्रण, दूध आपके घर पे होगा, शहद ले लीजिएगा, दोनों को एक कटोरी में घोल लीजिए और वो अर्पित करें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। मधुपर्कम्। ॐ कापिलं दधिकुन्देन्दु धवलं मधुसंयुतं स्वर्णपात्रस्थितं देवी मधुपर्कं गृहाण भो। महालक्ष्म्यै नमः। मधुपर्कं समर्पयामि।
आभूषण, आपके पास पंचरत्न है, वो आभूषण माला वो अर्पित करें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। आभूषणं रत्नकङ्कणवैदूर्या मुक्ताहारयुतानि च सुप्रसन्नेन मनसा दत्तानि स्वीकुरुष्व मे। ॐ क्षुत्पिपासाबलां ज्येष्ठामलक्ष्मीं नाशयाम्यहम् अभूतिं समृद्धिं च सर्वा निर्लुद मे गृहात्। महालक्ष्म्यै नमः। आभूषणानि समर्पयामि।
रक्त चंदन, लाल आपके पास रोली है, चंदन है जो आपके पास आया है, उसको टीका लगाएं या उसको समर्पित करें। सिंदूर, रोली जो होती है उसको आप अर्पित करें। कुमकुम यानी कि अपने अखंड सौभाग्य के लिए थोड़ा सा सिंदूर भी चढ़ाएं। आप चाहें तो गुलाल वगैरह जो होली पे खेलते हैं अगर मिल जाए तो उसको भी चढ़ा सकते हैं।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। रक्तचन्दनम्। ॐ रक्तचन्दनसम्मिश्रं पारिजातसमुद्भवं मया दत्तं गृहाणासु चन्दनं गन्धसंयुतं। महालक्ष्म्यै नमः। रक्तचन्दनं समर्पयामि। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। सिन्दूरम्। ॐ सिन्दूरं रक्तवर्णं च सिन्दूरतिलकप्रिये भक्त्या दत्तं मया देवी सिन्दूरं प्रतिगृह्यताम्। महालक्ष्म्यै नमः। सिन्दूरं समर्पयामि। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। कुङ्कुमम्। ॐ कुङ्कुमं कामदं दिव्यं कुङ्कुमं कामरूपिणम् अखण्डकामसौभाग्यं कुङ्कुमं प्रतिगृह्यताम्। महालक्ष्म्यै नमः। कुङ्कुमं समर्पयामि। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। अबीरगुलालम्। ॐ अबीरं च गुलालं च चोवाचन्दनमेव च शृङ्गारार्थं मया दत्तं गृहाण परमेश्वरी। महालक्ष्म्यै नमः। अबीरगुलालं समर्पयामि।
सुगंधित द्रव्य, सुगंधित द्रव्य में क्या है, एक पानी में थोड़ा सा जो इत्र है उसको घोल लें, उसको चढ़ाएं।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। सुगन्धिद्रव्यम्। ॐ तैलानि च सुगन्धीनि द्रव्याणि विविधानि च मया दत्तानि लेपार्थं गृहाण परमेश्वरी। महालक्ष्म्यै नमः। सुगन्धितैलं समर्पयामि।
जो आपको अक्षत दिए गए हैं, चावल दिए गए हैं, उनको चढ़ाएं। कमल गट्टा है, सीप है, कौड़ी है, इन सबको चढ़ाएं। ये सब कुछ एक एक करके समर्पित करते चले जाएं।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। अक्षताम्। ॐ अक्षताश्च सुरश्रेष्ठा कुङ्कुमाक्ता सुशोभिता मया निवेदिता भक्त्या पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। महालक्ष्म्यै नमः। अक्षतान् समर्पयामि।
उसके बाद धूप बत्ती को जलाएं और धूप बत्ती के धुएं को माँ लक्ष्मी और बाकी देवी देवताओं के समक्ष करें, जिससे कि उनको उसकी जो सुंदर खुशबू है वो उनकी तरफ जाए। हे महालक्ष्मी, मनोहर और सुगंधित चंदन शरीर में लगाने हेतु उनको दें और पुष्प वगैरह भी आप जो आपके पास है वो भी चढ़ाएं और पुष्प समर्पण करें।
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। गन्धं समर्पणम्। श्रीखण्डचन्दनं दिव्यं गण्डाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं महालक्ष्मी चन्दनं प्रतिगृह्यताम्। श्रीलक्ष्मीदेव्यै चन्दनं समर्पयामि। श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। पुष्पासमर्पणम्। यथा प्राप्तऋतुः पुष्पैः बिल्वतुलसीदलैश्च पूजयामि महालक्ष्मी प्रसीद मे सुरेश्वरी। श्रीमहालक्ष्मी देव्यै पुष्पं समर्पयामि।
इसका अर्थ है, हे महालक्ष्मी, ऋतु के अनुसार प्राप्त पुष्प विलंब तुलसी दलों में से मैं आपकी पूजा करता हूँ। जो मौसमी पुष्प हैं मैं उनसे आपकी पूजा करता हूँ। श्री लक्ष्मी जी को पुष्प समर्पित करें। बाएं हाथ में चावल, पुष्प, चंदन लेकर प्रत्येक मंत्र का उच्चारण करिए या सुनिए और लक्ष्मी जी के समक्ष छोड़ते जाइए एक एक बार।
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। अङ्गपूजनम्। ॐ चपलायै नमः पादौ पूजयामि। ॐ चञ्चलायै नमः जानुनी पूजयामि। ॐ कमलायै नमः कटिं पूजयामि। ॐ कात्यायन्यै नमः नाभिं पूजयामि। ॐ जगन्मात्र्यै नमः जठरं पूजयामि। ॐ विश्ववल्लभायै नमः वक्षस्थलं पूजयामि। ॐ कमलवासिन्यै नमः हस्तौ पूजयामि। ॐ कमलपत्राच्यै नमः नेत्रत्रयं पूजयामि। ॐ श्रियै नमः शिरः पूजयामि।
देवताओं, देवी देवताओं का पूजन करने के बाद पुनः बाएं हाथ में चंदन, पुष्प, चावल लेकर दाएं हाथ से भगवती लक्ष्मी की मूर्ति के पास अष्ट सिद्धियों की पूजा करें।
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। अष्टसिद्धिपूजनम्। ॐ अणिम्ने नमः। ॐ महिम्ने नमः। ॐ गरिम्णे नमः। ॐ लघिम्ने नमः। ॐ व्रात्यै नमः। ॐ व्राकाम्यै नमः। ॐ मिषितायै नमः। ॐ वसितायै नमः।
अष्ट सिद्धियों की पूजा के बाद उपयुक्त विधि से माँ भगवती लक्ष्मी की मूर्ति के पास अष्ट लक्ष्मियों की पूजा चावल व चंदन और पुष्प से करें। जो भी आपके पास चावल है, चंदन है, पुष्प है।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। अष्टलक्ष्मी पूजनम्। ॐ आद्यलक्ष्म्यै नमः। ॐ विद्यालक्ष्म्यै नमः। ॐ सौभाग्यलक्ष्म्यै नमः। ॐ अमृतलक्ष्म्यै नमः। ॐ कमलाक्ष्यै नमः। ॐ सत्यलक्ष्म्यै नमः। ॐ भोगलक्ष्म्यै नमः। ॐ योगलक्ष्म्यै नमः।
धूप समर्पण, जो धूप जल रही है उसका समर्पण करें, उसके हाथ से उसके धुएं को उनकी तरफ करें।
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। धूपसमर्पणम्। वनस्पतिरसोद्भूतो गन्धाढ्यः सुमनोहरः आघ्रेयः सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यताम्। श्रीमहालक्ष्मी देव्यै रूपं समर्पयामि।
मंत्रों जो आपने सुने उनका अर्थ है वृक्षों के रस से बनी हुई सुंदर मनोहर सुगंधी देवी देवताओं के सूंघने के योग्य धूप आप ग्रहण करें। भगवती श्री लक्ष्मी के लिए मैं धूप समर्पित करता हूं। अब आप दीप जलाएं और ये भी देवी देवताओं को समर्पित करें।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। दीपसमर्पणम्। साज्यं वर्ति संयुक्तं च वह्निना योजितं मया दीपं गृहाण देवेशि त्रैलोक्यतिमिरापहं भक्त्या दीपं प्रयच्छामि श्रीलक्ष्म्यै परात्परायै। त्राहि मां निरयाद् घोरात् दीपोऽयं प्रतिगृह्यताम्। श्रीलक्ष्मीदेव्यै दीपं समर्पयामि।
और मंत्र का अर्थ है, हे देवेश्वरी, घी के सहित और बत्ती से मेरे द्वारा जलाया हुआ दीपक, जो चौमुखी दीपक है, उसमें जो मैंने आपको एक बत्ती दी है लाल रंग की, उस बत्ती का चौमुखी दीपक बना के जलाएं तो बेहतर रहेगा, जो घी का दीपक होगा। और मंत्र का अर्थ है, हे देवेश्वरी, घी के सहित और मेरे द्वारा जो जलाया गया जो दीपक है, तीनों लोगों के अंधेरों को दूर करने वाला दीपक स्वीकार करें। मैं भक्ति स्वरूप, भक्ति पूर्वक, परंपरा पूर्वक, यथाशक्ति जितना आपने मेरे को ज्ञान दिया है उसके अनुसार मैं आपको ये दीपक प्रकाश कर रहा हूं, आपको समर्पित कर रहा हूं। और इस दीपक को स्वीकार करें और घोर नरक, पाप, तकलीफ, इन सबसे मेरी रक्षा करें और दीपक को जला दें। और बाकी जो दीपक हैं वो सब भी जला दें।
इसके बाद नैवेद्य समर्पण। नैवेद्य मतलब जो आपको बताशा, खील दी गई है, ये आप समर्पण करें। मंत्र का अर्थ भी मैं आपको बता दूंगा। इसके अलावा जो आपके पास सिंघाड़े या फल है या जो भी कुछ है, मिठाई है, उसको भी समर्पित करें।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। नैवेद्य समर्पणम्। शर्कराखण्डखाद्यानि दधिक्षीरघृतानि च आहारो भक्ष्य भोज्यं च नैवेद्यं प्रतिगृह्यताम्। यशांसतः श्रीलक्ष्मीदेव्यै नैवेद्यं समर्पयामि। ॐ प्राणाय स्वाहा। ॐ अपानाय स्वाहा। ॐ समानाय स्वाहा। ॐ उदानाय स्वाहा। ॐ व्यानाय स्वाहा।
यथा योग्य भगवती लक्ष्मी को नैवेद्य समर्पित आप कर रहे हैं अपने प्राण के लिए, ताकि आपके प्राणों की रक्षा हो और आप इस संसार में ईश्वर का आशीर्वाद पा सके, अच्छा जीवन यापन हो आपका, आपका उद्धार हो, और आप माँ लक्ष्मी को ये सब इस इच्छा से समर्पित कर रहे हैं कि आपके जीवन में सब मंगल ही मंगल हो। इसके बाद आचमन समर्पण। थोड़ा सा हाथ में जल लें, सीधे हाथ में, और पहले आप हाथ वगैरह धो लीजिएगा, अगर गंदे हैं तो धो के आचमन यानी हाथ में जल लेकर माँ लक्ष्मी को जल समर्पित करें और उसके बाद चंदन समर्पित करें।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। आचमनं समर्पणम्। ततः पानीयं समर्पयामि। तूत्तरापोषणं हस्तप्रक्षालनं समर्पयामि। मुखप्रक्षालनं करोद्वर्तनार्थे चन्दनं समर्पयामि।
और मंत्र का अर्थ है नैवेद्य के बाद, यानी अब आपने खाना पीना खिला दिया, उनका सब कुछ आदर सत्कार कर दिया, तो भूख लगती है, तो हाथ धोने के लिए, पीने के लिए, पैर धोने के लिए, मुख धोने के लिए मैं आपको जल और चंदन समर्पित करता हूँ, ताकि जैसे भी आप खाना खाते हैं तो उसके बाद हाथ धोते हैं, तो अब आपने सब नैवेद्य मिष्ठान वगैरह चढ़ा दिए, तो उसके बाद ये सब समर्पित करिए और आगे की विधि को ध्यान से सुनिए। तांबूल समर्पण, ये मंत्र आपके सामने है। इसमें क्या करना है, आप जो पूजा वाले पान होते हैं मंगा लीजिएगा, सुपारी आपके पास है, पान के पत्तों से युक्त अत्यंत सुंदर सुपारी, कपूर और इलायची आप माँ सरस्वती और बाकी सभी देवी देवताओं के सामने समर्पित करें। भगवती श्री लक्ष्मी के मुख को सुगंधित करने के लिए सुपारी में युक्त तांबुल मैं समर्पित करता हूं, ये प्रार्थना करें।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। ताम्बूल समर्पणम्।
पूगीफलं महादिव्यं नागवल्लीदलैर्युतं कर्पूरैलासमायुक्तं ताम्बूलं प्रतिगृह्यताम्। श्रीलक्ष्मीदेव्यै मुखवासार्थं पूगीफलं युक्तं ताम्बूलं समर्पयामि।
हाथ में कोई दक्षिणा रख लें जो भी आपके लिए उचित हो। असीम पुण्य प्रदान करने वाली स्वर्ण गर्भित चंपक पुष्प से मुझे शांति प्रदान करिए। भगवती लक्ष्मी के लिए मैं स्वर्ण पुष्प रूपी दक्षिणा प्रदान करता हूँ। जो भी दक्षिणा चढ़ाना चाहे चढ़ाएं।
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। दक्षिणां हिरण्यगर्भगर्भस्थं हेमबीजं विभावसो अनन्तपुण्यफलदं तः शान्तिं प्रयच्छ मे। श्रीलक्ष्मीदेव्यै सुवर्णपुष्पदक्षिणां समर्पयामि।
प्रदक्षिणा, अब पर, श्री लक्ष्मी जी की प्रदक्षिणा बाएं से दाएं की ओर परिक्रमा लगाएं, उठकर सभी लोग एक एक करके, और उसके बाद जब बाएं से दाएं की तरफ परिक्रमा हो जाए तो फूल हाथ में लिए हों और समर्पित करें। और जो ये मंत्र है इसका अर्थ है, पिछले जन्मों में मैंने जो भी पाप किए हैं वो सब प्रदक्षिणा करते समय एक एक पग जो मैंने प्रदक्षिणा करी, एक एक पग में मेरे सारे पाप नष्ट हो जाएं। और हे देवी, मुझे बस आपकी शरण चाहिए, आप ही मुझे शरण देने वाले हो, तुम ही शरण दात्री हो। हे परमेश्वरी, दया भाव से मुझे क्षमा करो। भगवती श्री लक्ष्मी को मैं प्रदक्षिणा समर्पित करता हूँ या करती हूँ। ये घर के सभी लोग करें। अब देखिए पूजा हो रही है, इसमें कोई एक विशेष जो समझदार व्यक्ति हो वो एक व्यक्ति एक एक करके करे, बाकी लोग उसमें हाथ लगा लगा कर सहयोग करें। ठीक है,
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। प्रदक्षिणां यानि यानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणं पदे पदे। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं देवी। तस्मात् कारुण्यभावेन क्षमस्व परमेश्वरी। श्रीलक्ष्मीदेव्यै प्रदक्षिणं समर्पयामि।
अब वंदना करनी है आपको, वंदना सहित पुष्पांजलि बैठकर करें, खड़े होकर करें।
श्रीमहालक्ष्म्यै नमः। वन्दना सहित पुष्पांजलि। करकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधं विदितमविदितं वा सर्वमेतत् क्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महालक्ष्मी त्राहि। श्रीलक्ष्मी देव्यै मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि।
मंत्र का अर्थ समझिए। हे दया सागर श्री लक्ष्मी, हाथ पैरों द्वारा किए गए शरीर या कर्म से उत्पन्न, कानों आंखों से उत्पन्न मन के जो भी ज्ञात या अज्ञात अपराध हों, उन सबको आप क्षमा करें। आपकी जय हो, मेरी रक्षा करें। भगवती श्री लक्ष्मी, मैं आपको मंत्र पुष्पांजलि समर्पित करता हूँ। इस मंत्र का ये अर्थ है, आपने समर्पित कर दिया। प्रणाम। आप माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें जैसे भी आप करना चाहते हैं। और
श्री महालक्ष्म्यै नमः। साष्टांग प्रणामम्। ॐ भवानि त्वं महालक्ष्मी सर्वकामप्रदायिनी प्रसन्ना सन्तुष्टा भवदेवी नमोऽस्तु ते। अनेन पूजनेन श्रीलक्ष्मी देवी प्रीयतां नमो नमः।
हे भवानी, आप सभी कामनाओं को देने वाली महालक्ष्मी हैं। आप प्रसन्न हो और संतुष्ट हो, आपको नमस्कार है और हमारा प्रणाम, अष्टांग नमस्कार स्वीकार करें। मैं आपको YouTube पे किसी दिन दिखाऊंगा कि अष्टांग नमस्कार क्या होता है। बाकी आप अभी महालक्ष्मी को साधारण तरीके से नमस्कार करें, प्रणाम करें। क्षमा प्रार्थना।
श्री महालक्ष्म्यै नमः। क्षमा प्रार्थना। आवाहनं न जानामि न जानामि विसर्जनं, पूजा कर्म न जानामि, क्षमस्व परमेश्वरी। मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वरी, मया यत् पूजितं देवी परिपूर्णं तदास्तु मे। अनेन यथा मिलितोपचारद्रव्यैः कृतपूजनेन श्रीलक्ष्मीदेवी प्रीयतां श्रीलक्ष्मीदेव्यै अर्पणमस्तु।
अब आपने पूजा अर्चना कर ली, अब आपको क्या करना है? ये मंत्र आपके सामने है। किसी ज्ञात अज्ञात भूल के लिए श्री लक्ष्मी और बाकी अन्य देवी देवताओं से प्रार्थना करनी है। मैं आवाहन भी करना नहीं, मैं आपको बुलाना भी नहीं जानता हूं, मैं अज्ञानी हूं, मैं ना आपको विसर्जन करना जानता हूं, पूजा कर्म भी मैं नहीं जानता। हे परमेश्वरी, मुझे क्षमा करें। मंत्र क्रिया भक्ति या मैंने जो भी क्रियाविधि करी, जो भी पूजा अर्चना करी, जो भी कोई समर्पित किया, उसमें कोई त्रुटि हो, कोई कमी हो, कुछ अधूरापन हो, तो अपना बच्चा समझकर मुझे माफ करें और मुझे आशीर्वाद दें। जितनी मेरी यथाशक्ति थी, जितना मेरे को ज्ञान था, मैंने पूजा करी। बाकी आपकी कृपा मुझ पर बरसे और आप मुझे मेरी गलतियों की क्षमा प्रार्थना स्वीकार करें। यथासंभव मैंने आपका पूजन किया, जितनी चीजें मुझे समझ में आई, जितनी चीजें मेरे को उपलब्ध थी, आप इन सबको स्वीकार करें और प्रसन्न हो। और आप सभी देवी देवताओं का मेरे घर में हमेशा स्वागत है और आप हमेशा यहाँ पर अपनी कृपा दिखाते रहें और हमको खुशियाँ देते रहें। इस तरीके से आपको ये पूजन करना है। इसके बाद खड़े होकर लक्ष्मी जी की, गणेश जी की और भगवान विष्णु की और माँ सरस्वती की आराधना करनी है। और इसके अलावा आपके जो रीति रिवाज होते हैं घर के, हर एक के अलग अलग होते हैं, उसके अनुसार भी आप लोग पूजा पाठ कर सकते हैं। अब एक विचार मन में आएगा कि पूजा का मुहूर्त तो इतना कम समय का होता है, इतने में इतनी बड़ी पूजा कैसे संपन्न होगी? तो पूजा शुरू मुहूर्त पे करिए, खत्म किसी भी टाइम हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं आप सबको दीपावली की शुभकामनाएं देता हूं और मैंने कोशिश करी कि आप लोग इस विधि से, संपूर्ण अच्छी विधि से इसको शॉर्ट करके, छोटा करके कि आप लोग इससे माँ को प्रसन्न कर सके, आपके घर में सुख सुविधाएं आए। और मैं मंगल कामना करता हूं कि आपका सौभाग्य हो। वीडियो के अंत में आपको आपके शहर, जो चुनिंदा शहर है, उनका पूजा का मुहूर्त भी आपको मिल जाएगा, उसको भी आप देख लें। और मेरे द्वारा यदि कोई गलती हुई है तो मैं ईश्वर से और आप सभी से क्षमा चाहूँगा। मैंने अगर कोई गलती करी है तो वो भूल चूक में है, हुई है, होश हवास में गलती नहीं है। और आप सभी लोगों को दीपावली की शुभकामनाएं। ईश्वर आपको खुश रखे। हरिओम, नमस्कार।